नमस्कार धर्मग्यान में एकवा फेर आप सबका स्वागत है और हमेशे की तरह है मैं हूँ आपके साथ कविताराना न्याय धिश श्यनी देव जिनके न्याय चक्र से देफता हो या फिर दानव महात्मा हो या फेर आम आदमी कोई बच नहीं पाता तभी तो व्यक्ति को राजा से रंक और रंक से राजा बनाने वाले शनी देव से हर कोई ड़ता है यू तो प्रते ग्रह का अपना अपना प्रभाव होता है लेकिन शनी एक ऐसे ग्रह हैं जो प्रसन होने पर जहाँ व्यक्ति की जिंदगी बदल देते हैं तो वहीं इनकी तेड़ी द्रिस्टी साड़े साती और धाया के रूप में व्यक्ति को दिन में भी तारे दिखा दे और ठीक इसी तरह जब शनी की टेड़ी द्रिस्टी पड़ती है तो कई संकेत लेकर आती है शनी जब आप पर भारी होता है तो बहुत से लोगों के माथे का रग बदलने लगता है माथे का तेज धीरे धीरे खत्म होने लगता है और ललाट पर कालपन नजर आने लगता है ऐसे वेक्ति को हर कारिय संभर करना चाहिए क्योंकि उन पर कलंक लगने का भी भाय रहता है ऐसे वेक्ति को अपियश का भी सामना करना पड़ता है और सोचना कुछ और क्योंकि वो सोचते कुछ और है और उनके साथ वो कुछ और जाता है वहीं जब शनी अशुर प्रभाव देते हैं तो परिवार और कारुबार में चीज़ें खराब होने लगती हैं और कारिय बिगडने लगते हैं साथी कारुबार के स्थान और घर में आग लगने का भी भय बना रहता है इसके साथे साथ व्यक्ति के कुंडिली में शनी का खराब होना उसके मन को अनैक्तिक चीजों की ओर आकरशित भी करता है और ऐसा इसलिए क्योंकि शनी का प्रफा व्यक्ति की सोच को भी बदल देता है और वो ऐसे कारियों को करने लग जाता है जिसके चलते उसे आर्थिक नुकसान का भी सामना करना पड़ता है तो शनी का भारी होना व्यक्ति के खान पान की आदतों में भी जह लगता है देखिए व्यक्ति की रूची कड़वे, तैली और मासाहारी भोजन में बढ़ने लगती है बांस मदिरे से दूर रहने वाला व्यक्ति भी इनमें रूची लेने लगता है और इसलिए जब इन चीज़ों में रूची बढ़ने लगे तो व्यक्ति को संभल कर जरूर हैना चाही जोतिशास्त्र विससाथ शनी के अशुक रभाव से व्यक्ति के स्वभाव में भी बदलावाने लगता है वो जूट बोलने लगता है उसमें क्रोध की भावना वड़ने लगती है तो यह हमने आपको बताया कि भाई जब व्यक्ति पर शनी भारी होता है तो किस पकार वो खुद कैसे पहचाने की भाई उस पे उपर शनी की तेड़ी और साड़े सतियन की दोनों दृस्टी चड़ी हुए